नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका नमीन सोनीसर सनल में दोस्तों आज हम बात करने वालए आँज पी इवरेज की मैं दोस्तों भी तवेरा गाडी का जो आवरेज है उसको निकालने की कोशिछrint कर रहा हूं तो देखें दोस्तों इस प्रकार से आवरेज निकलता तो यहां पर डीजल जो है वोगाडी में डल रहा है इसमें कुछ दिनों पहले वोईल भी टपक रहा था नहीं चिक साइड में लेकिन दोस्तों उसको मैंने अभी रिपेर करवाया था जिसका वीडियो मैंने जस्ट पहले डाला था आप एंड स्क्रीन में देख सकते हैं कि य तो इसमें टेंक बिल्कुल से खाली था है इसलिए दोस्त इसमें बहुत सरा डीजल जो है वो आ रहा है कुछ समय में यह जो डीजल टेंक है वो दोस्तों पूरा पूरा पर जाएगा यह देखिए दोस्त आप देख रहे हैं कि यह देखिए डीजल टेंक जो है वो पूरा को पूरे यहां पर अभी भर गया है तो दोस्तों डीजल टेंक भड़ने के बाद में आप इस गाड़ी को लेकर जाओ और कुछ किलोमेटर वगएरा चला हो उसके बाद में आपको दोस्तों वापस जो डीजल है वो भरवाना है अभी आप देख रहेंगे टपकरा डीजल दे अभी तक आपने चैनल को सबसक्राइब किजिए और पास वीजो बेला एकर उसको क्लिक किजिए तक आपको मेरे मनाई ने नोटिफिकेशन जो पराफ्त होते रहें दोस्तों आप देख रहें नविन सोनी और वीडियो चैनल है जिसमें आपको सभी परकार की वीडियो जो ह है वो एक चैनल में मिलते हैं तो देखे दोस्तों जनली हमारा जो किलोमेटर है वो लगवग देखे 24.8 के आसपास हो गया है यहाँ पर आप देख रहें किलोमेटर 24 या 25 के आसपास 200 किलोमेटर जो है वो गाड़ी ने निकाला है भी और मैं अब इसको पेट्रल पम पर ले वर्वारा तो मैं इसमें वापस ध्यल भर और यह दोस्तों बहुत ही जल्दी इसमें डीजल जो है वो वर जाएगा क्योंकि दोस्तों लगवग जो 20-25 किलोमेटर ए गाड़ी जो चली है यह देखे दोस्तों इसमें जो डीजल वह पूरा बर गया है और यह डीजल आप गाड़ी का इवरेज जो हो निकाल सकते हैं